नमस्कार दोस्तों, StudyIQ पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। सो, चाइना ने अपने बॉर्डर्स के बाहर एक अकेला मिलिट्री बेस बनाया हुआ है which is located in the African country of Djibouti. आपको I am sure मालूम होगा इसके बारे में कि ये वाला जो नेवल बेस है ये चाइना की नेवी के द्वारा बनाया गया है, राइट। और ये अक्सर अभी तक जो एक्सपर्ट्स थे वो ये मानते थे कि इस नेवल बेस के जो इम्प्लीकेशंस हैं वो मेनली मिलिट्री इम्प्लीकेशंस हैं, जिसमें कि चाइना मेनली इंडिया को टारगेट कर रहा है। लेकिन अब एक्सपर्ट्स ऐसा बोल रहे हैं कि असल में it is much more than that, it is not just limited to military implications, इसके और कई सारे कारण हैं जिसकी वजह से चाइना ने djibouti में जाकर नेवल बेस को बनाया है। इसके कई सारे जो कारण हैं उन्हीं को इस वीडियो में हम समझने वाले हैं and we will be answering this very big question कि why Djibouti is integral to China's expansionist aims. China जो दुनिया में अपना वर्चस्व बढ़ाने की कोशिश कर रही है, जो अपने ट्रेड को बढ़ाने की कोशिश कर रही है, प्रेजेंस को बढ़ाने की कोशिश कर रही है, उसमें djibouti की असल में क्या भूमिका है उसी को यहाँ पे समझेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो मेरे टेलीग्राम चैनल से कर सकते हैं। इसके अलावा सोशल मीडिया पे भी आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। अपनी क्वेरीज यूपीएससी को या फिर किसी भी स्टेट पीसीएस एग्जाम को लेके मुझसे आप इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हैं। StudyIQ ऐप को डाउनलोड करना ना भूलें। इसको आप आसानी से गूगल के प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। एंड इस ऐप पे आपकी यूपीएससी की तैयारी को आसान करने के लिए हमने कोर्स लॉन्च किया है पास्ट Prelims डिस्कशन। ये उन बच्चों के लिए है जो कि 2021 के Prelims में अपीयर कर रहे हैं। स्पेशली अगर आपका पहला अटेम्प्ट है, इस कोर्स को बाय करना बिल्कुल भी ना भूलें। इसमें हमने पिछले 10 साल के पेपर्स को डिस्कस किया है, राइट। सो सबसे पहले जो एक Static जानकारी है जो कि हम सभी को मालूम है उसको एक बार दोबारा से रिवाइज कर लेते हैं। चाइना का जो पहला परमानेंट मिलिट्री प्रेजेंस है अपने बॉर्डर्स के बाहर, ये वाला जो परमानेंट मिलिट्री प्रेजेंस था असल में इसको कंप्लीट किया गया था 2017 में। China established a naval base in Djibouti. ये आप यहाँ पे देख सकते हैं राइट साइड पे जो इमेज दिखाई गई है ये djibouti का एक मैप है। This is the very very crucial port of Djibouti जो कि इंटरनेशनल ट्रेड में बहुत ही इंपॉर्टेंट भूमिका रखता है, प्राइमरीली because ये गल्फ ऑफ एडन के बिल्कुल पास लोकेटेड है। इसका एक और मैप आपको दिखाऊंगा, लेकिन उसके पहले देख लीजिए चाइना का जो नेवल बेस है वो असल में यहाँ पर है, ठीक है। अब ये, ये वाली इमेज थोड़ी पुरानी है, इसमें अंडर कंस्ट्रक्शन लिखा हुआ है, लेकिन अब ये वाला जो नेवल बेस है कंप्लीट हो चुका है। और जब ये नेवल बेस कंप्लीट हुआ था उसी समय दोनों के दोनों देशों ने इस चीज़ को लेके भी समझौता किया था कि हम आगे जाके हमारी जो पार्टनरशिप है उसको हम एक रणनीतिक पार्टनरशिप में बदलने वाले हैं, जिसके चलते हम चाइना और djibouti के जो संबंध हैं उनको और भी इम्प्रूव करने वाले हैं।
ये वाला मैप आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे काफ़ी अच्छे से आपको समझ आएगा। ये रहा हमारा भारत, ठीक है। उसके बाद ये आपका पूरा मिडल ईस्ट का एरिया है। ये मिडल ईस्ट में ध्यान से देख लीजिए, ये आपका पर्शियन गल्फ है, ये आपका गल्फ ऑफ एडन है। Please don't confuse these two, कई सारे बच्चे कंफ्यूज करते हैं। गल्फ ऑफ एडन के बाद आपकी आती है रेड सी, और रेड सी के बाद यहाँ पे आपका आता है सुएज कनाल। ये आपका सबसे इंपॉर्टेंट रूट है जो कि आगे जाके जोड़ता है यूरोपियन यूनियन के साथ भारत को भी, चाइना को भी और कई सारे एशियाई देशों को। और यहाँ पर ये वाले रूट पर ही आपका पड़ता है Djibouti. Here you have Djibouti. और यहाँ पे एक छोटे से कॉर्नर पे यहाँ पे चाइना के द्वारा बनाया गया है नेवल बेस, राइट। इसीलिए ये वाले नेवल बेस की इम्प्लीकेशंस केवल मिलिट्री इम्प्लीकेशंस नहीं है। अभी तक क्या कंसेप्शन बनी हुई थी कि ये वाला जो नेवल बेस है ये बेसिकली सो that China को अरेबियन सी को एक्सेस मिल जाए और इंडियन ओशन रीजन को एक्सेस मिल जाए, लेकिन केवल इतना ही नहीं, इसकी और कई सारी इंप्लीकेशंस हैं, उन्हीं को इसमें हम समझने वाले हैं। As you can see, Sino Djibouti strategic partnership is much more than establishing simply a naval base. सबसे पहला कारण समझ लेते हैं क्या है। सबसे पहला कारण है चीनी व्यापार। असल में चाइना अपने व्यापार को सुरक्षित करना चाहती है with mainly two important things. सबसे पहले तो जो बीजिंग की ट्रेड है यूरोपियन यूनियन के साथ, लगभग वन बिलियन डॉलर्स प्रतिदिन की ट्रेड है जो कि यूरोपियन यूनियन के साथ होती है, जो कि असल में गल्फ ऑफ एडन के थ्रू पास करती है। सो, अपनी सभी ट्रेड्स को सुरक्षित करना है, किसी भी तरह के जो कंटेनर्स हैं उन पे किसी तरह की कोई दिक्कत ना आए, क्योंकि आप देख सकते हैं ये वाला जो एरिया है काफ़ी ज़्यादा नैरो भी है और यहाँ पे चाइना इन ट्रेड्स को प्रोटेक्ट करने की पूरी पूरी कोशिश करना चाहता है। सेकेंडली, अगर हम ऑयल इंपोर्ट्स की बात करें तो जो चाइना के ऑयल इंपोर्ट्स हैं वो भी आप देख सकते हैं। अगेन यहाँ से अधिकतर जो ऑयल इंपोर्ट्स हैं इन्हीं मिडल ईस्टर्न कंट्री से आते हैं और इनको भी प्रोटेक्ट करने की पूरी पूरी कोशिश चाइना करना चाहता है। 40% of China's oil imports, total oil imports pass through the Indian Ocean. So सबसे पहले तो अपनी एक्सपोर्ट ओरिएंटेड इकोनॉमी को और अपनी एनर्जी एक्सपोर्ट्स, एनर्जी इंपोर्ट्स को वो बचाने की कोशिश कर रहा है थ्रू दिस नेवल बेस। और आप समझ सकते हैं ये djibouti की जो लोकेशन है यही इस चीज़ को ऑफर करती है, जिसकी वजह से चाइना ने djibouti के साथ अपने संबंधों को काफ़ी इंप्रूव किया है। Now Djibouti controls access to both the Red Sea and the Indian Ocean, आप देख सकते हैं, एंड देयरफॉर ये यूरोप को, एशिया पैसिफिक को, हॉर्न ऑफ अफ्रीका को और पर्शियन गल्फ को सभी को लिंक करता है, क्योंकि djibouti की जो लोकेशन है ये ऐसी क्रॉस रोड्स पे है जो कि आपको और कोई कंट्री ऑफर नहीं करती है, राइट। अगर हम बात करें फर्दर लोकेशन को थोड़ा और समझें, यहाँ पे ध्यान से देखिए, इस मैप में आपको ये चीज़ तो समझ आ चुकी होगी, ये आपकी रेड सी है, यहाँ पे आपका गल्फ ऑफ एडन है, ये djibouti है, क्लियर है। एक एरिया है जिसको कहा जाता है मेना। मेना एरिया किसको कहा जाता है? इस एरिया को मेना एरिया कहा जाता है।
मेना यानी कि एम ई एन ए, ठीक है, एम ई एन ए इसको मेना के नाम से जाना जाता है, Middle East North Africa. So ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट एरिया है। नॉर्थ अफ्रीका में कौन सी कौन सी कंट्रीज आती हैं? मोरक्को आता है, टूनीशिया आती है, लिबिया आती है, इजिप्ट आती है। ये सब कंट्रीज़ हैं जो कि असल में मेना के एरिया में फॉल करती हैं। djibouti की जो लोकेशन है, it is not only at the mouth of the Red Sea but also क्योंकि ये मेना के बहुत ही नज़दीक है, तो चाइना की जो अफ्रीकन रीजन को लेकर ओवरऑल बड़े एम्बिशंस है कि हम अफ्रीकन रीजन के साथ अपने संबंधों को और इम्प्रूव करना चाहते हैं, वो भी यहाँ पे प्रूव हो सकते हैं, वो भी यहाँ पे पॉसिबल हो सकते हैं because of the location of Djibouti. So Djibouti basically offers long-term growth potential as an economic momentum in the proximity intensifies over time. So ये आप देख सकते हैं, सबसे पहली चीज़ तो चाइना अपने व्यापार को सुरक्षित करना चाहती है with the European Union regarding oil imports, और मेना के साथ अपने संबंधों को इम्प्रूव करना चाहती है, primarily economic relations. Second reason की बात करें तो सेकेंड रीजन है चाइना का very own flagship project of Belt and Road Initiative. जो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है 2013 में लॉन्च हुआ था, लेकिन आप देखें djibouti का जो असल में उस टाइम पे नेवल बेस बनाने की कोई बात नहीं थी, लेकिन उस टाइम पर भी चाइना के दिमाग में ये ज़रूर था कि हम djibouti को एक बहुत ही क्रिटिकल लॉजिस्टिक्स और ट्रेडिंग हब बनाना चाहते हैं। अगेन कारण वही है क्योंकि उस टाइम पर भी चाइना को ये लगा कि djibouti की जो लोकेशन है बहुत जियो स्ट्रैटेजिकली इंपॉर्टेंट है, तो रीज़न तब भी वही था, लेकिन इसका आउटकम अलग था। इस बार चाइना को अपने बी आर आई के प्रोजेक्ट को सक्सेसफुल बनाने की कोशिश करनी थी। So second important reason is B R I. और चाइना ने इसके लिए केवल बी आर आई में केवल इन्होंने djibouti को एक लॉजिस्टिक्स हब नहीं, साथ में अगर आप देखें एक बहुत ही पुरानी रेलवे लाइन है, ये चलती आ रही है, लगभग 100 साल पुरानी है ये, एडिस अबाबा जो कि एथियोपिया का कैपिटल है, ये लिंक करती है टू djibouti. बहुत ही लंबी रेलवे लाइन है, लगभग 753 किलोमीटर की लंबी रेलवे लाइन है और ये लगभग 100 साल पहले बनाई गई थी। लेकिन 2018 में आप इस आर्टिकल को देखिए, साउथ चाइना मॉर्निंग पोस्ट का आर्टिकल है ये। इस आर्टिकल में ये बताया गया है कि किस तरीके से चाइना ने इस पर्टिकुलर रेलवे लाइन को मॉडर्नाइज किया और कई सारा पैसा इन दोनों देशों को दिया कि हम इस रेलवे लाइन को मॉडर्नाइज करना चाहते हैं, राइट। सो एक तरीके से इन दोनों देशों को इंप्रेस कर दिया एंड ऑब्वियसली djibouti के साथ तो अपने संबंध इंप्रूव करे ही करे, साथ ही में एथोपिया के साथ भी अपने संबंधों को काफ़ी इंप्रूव किया, क्योंकि उन्होंने इतनी बड़ी रेलवे लाइन, दो कंट्रीज़ के कैपिटल्स को जोड़ने वाली रेलवे लाइन को इन्होंने मॉडर्नाइज करवाया। So a 3.4 billion railway line running from Addis Ababa to Djibouti plays an important part in maximizing Djibouti's strategic position within the BRI framework. तो इन्होंने djibouti को तो एक स्ट्रैटेजिक हब बनाया ही, साथ ही में एडिस अबाबा के साथ भी अपनी जो लोकेशन है, अपनी जो कनेक्टिविटी है उसको इम्प्रूव कर दिया है। अब आप देखिए बीआरआई में djibouti इंपॉर्टेंट क्यों है। देखिए बीआरआई के कई सारे अंग हैं। बीआरआई का ये वाला जो ऊपर वाला अंग है इसको हम कहते हैं सिल्क रोड इकोनॉमिक बेल्ट, जो कि पुरानी वाली सिल्क रोड को इन्होंने एक्सटेंड करने की कोशिश की। बीआरआई का सबसे बड़ा अंग जिसको माना जाता है चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर, और बीआरआई का जो तीसरा अंग है that is the maritime silk road. अब मैरीटाइम सिल्क रोड यहाँ से शुरू होते होते यहाँ पे आई, उसके बाद यहाँ पे आई, इवन दो इंडिया ने अलाउ नहीं किया, लेकिन अगर मान लीजिए इसको भी हम यहाँ पे हटा देते हैं, इस पार्ट को भी यहाँ पे हटा देते हैं, अगर मान लीजिए djibouti इक्वेशन से हट जाए तो चाइना असल में अपनी मैरीटाइम सिल्क रोड को कंप्लीट ही नहीं कर पाएगा, क्योंकि मान लीजिए केन्या ने हाँ कर दी लेकिन djibouti ने मना कर दिया, तो केन्या से लेकर के ग्रीस तक बीच में कोई भी लिंक नहीं है चाइना के पास। So there was a link required. अगर djibouti ना होता तो ये वाली मैरीटाइम सिल्क रोड कभी पूरी ही ना हो पाती। This was the very big reason जिसके चलते djibouti को इस पूरे बीआरआई का हिस्सा बनाया गया था। और अब आप देखिए इस मैरीटाइम सिल्क रोड के सबसे क्रूशियल पार्ट के सेंटर में जाके चाइना ने अपना ओवरसीज मिलिट्री बेस भी बना दिया है। This is how China is planning strategically. आप देख सकते हैं पहला रीजन व्यापार था, दूसरा रीजन कंप्लीटली स्ट्रैटेजिक बेसिस पर है अपने बीआरआई को स्ट्रेंथन करने के लिए, बीआरआई को और स्ट्रॉन्ग करने के लिए। तीसरा और आखिरी रीजन है डेट ट्रैप। ये भी काफ़ी बड़ा रीजन है। यहाँ पे देखिए एक चाइनीज़ कंपनी है जो कि कंप्लीटली जो djibouti का पोर्ट है, जो मैंने आपको बताया बहुत ही इंपॉर्टेंट पोर्ट है, उसको फाइनेंस कर रही है उसके रीवैम्प के लिए, यानी कि उसको उनको थोड़ा सा इंप्रूव करना है, उसकी फाइनेंसिंग जो है वो एक चाइनीज़ कंपनी कर रही है। इसका नाम है चाइना मर्चेंट्स ग्रुप। ये सबसे बड़ी कंपनी है जो चाइना की, जो चाइना का बिगेस्ट पोर्ट ऑपरेटर है। इन्होंने साढ़े तीन सौ मिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट डील साइन किया था जो कि djibouti की कंपनी के साथ साइन किया गया था, सो that हम पोर्ट ऑफ djibouti को एक इंटरनेशनल बिजनेस हब में बना सकें। नाउ ये सब सुनने में अच्छा लगता है कि चाइना एक छोटे देश की मदद कर रहा है, लेकिन आप सभी जानते हैं जब भी चाइना एक छोटे देश की मदद करता है उसका एंड रिजल्ट क्या होता है, डेट ट्रैप। और ये चाइना केवल आज की बात नहीं है, कई सारे सालों से इस चीज़ के लिए इनफेमस है। इनफैक्ट यूएस ऑफिशियल्स ने इस चीज़ को लेकर काफ़ी चिंता भी जताई थी कि जो ये djibouti है ये एक बहुत ही छोटी कंट्री है एंड ये आगे जाके चाइना के डेट ट्रैप में फंस सकती है। अकॉर्डिंग टू यूएसए, djibouti का जो टोटल डेट है towards China, it has now increased to more than 70% of the GDP. तो ये अपने आप में काफ़ी बड़ी फिगर है। हालांकि ये वाली जो फिगर है ये रिपोर्ट्स कहती हैं, कुछ एग्जैक्टली djibouti ने ऐसा कुछ नहीं कहा है, लेकिन अगेन अगर ये फिगर इसके आसपास भी है तब भी ये बहुत ज़्यादा चिंता की बात है। डेट ट्रैप डिप्लोमेसी आपको मालूम है क्या होती है। डेट ट्रैप डिप्लोमेसी, चाइना पहले तो लोन देती है, फिर जब वो लोग लोन नहीं चुका पाते हैं तो उसके बाद चाइना उसी कंट्री के एसेट्स को एक्वायर कर लेती है। If these nations fail to repay the loans on time, China pressurises them to support its geo strategic interest, जिसमें कि चाइना उनके एसेट्स को एक्वायर भी कर लेती है। सेम चीज़ केन्या में चल रही है।
जो चाइना केन्या का जो पोर्ट है Mombasa port, again very very important port international trade के हिसाब से, चाइना के अगला जो एम है वो यही है कि हम केन्या के मोम्बासा पोर्ट को कैप्चर करना चाहते हैं, हम केन्या को अपने डेट ट्रैप में फंसा लेंगे। सो ये तीन बड़े कारण हैं जिसकी वजह से आप देख सकते हैं कि Djibouti is a very very important integral part of China's expansionist aims. अब ये सारी की सारी चिंता जो है कहीं ना कहीं इंडिया के लिए भी एक कंसर्न बन सकता है। वो कैसे? बिकॉज देखिए इंडिया का विजन क्या है, इंडिया का विजन इंडियन ओशन रीजन के लिए यही है कि हम इसको सिक्योर और पीसफुल रखना चाहते हैं, और इंडिया इसमें जिम्मेदारी भी रखता है क्योंकि केवल इंडिया के एम्स मैटर नहीं करते, इंडिया की रिस्पॉन्सिबिलिटी भी मैटर करती है, क्योंकि इंडिया इंडियन ओशन रीजन का एक सेंट्रल हिस्सा है। और साथ ही में इंडिया की जो रिलेशनशिप है वो सभी के सभी अफ्रीकन देशों के साथ भी काफ़ी कंपेटिटिव और कोऑपरेटिव है। अगर हम अपनी रिलेशनशिप को उस स्तर तक नहीं ले जा पाते हैं जहां तक चाइना ले जा पा रहा है, तो देयर इज़ अ पॉसिबिलिटी कि हमारा जो रिलेशनशिप है वो चाइनीज़ प्रेजेंस की वजह से इन अफ्रीकन देशों के साथ भी अफेक्ट हो सकता है। सो ऑल इन ऑल हम यही समझते हैं यहाँ से कि चाइना का जो djibouti के कंप्लीट केवल एक पूरा का पूरा पार्टनरशिप है, that is not just limited to the naval base, it is much more and obviously it holds some concerns for India as well. With that I conclude this video. Thank you for listening, stay tuned and stay safe.